कटिहार में जन आक्रोश है, लोग हाथों में डंडा लिये हुए हैं, पोलस चौकी को निशाना बना रहे हैं, आखिर क्या वज़ा है जो आज गाउं के लोग खाकी वर्दी बालों के सामने आकर ये विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं, देखे हमारे इस खास रिपोर्ट में काउं के लोग गुस्सा है, नाराज है, हाथों में डंडा है, आखों में आक्रोश है, ऐसा लग रहा है, ये तूपान आज सब कुछ खत्म कर देगा, ये नाराजगी आज खाकी को भारी पड़ेगी, आखिर ऐसा क्या हुआ, जो लोग कानून को हाथ में लेने पर उतारू टीबी स्क्रीन पर दिख रही तस्वीर को ध्यान से देखी, ये तस्वीर बीजेपी नेता संचियू मिस्त्रा की है, अब राधियों ने इनकी बेरहमी से हत्या कर दी, हत्या के बाद समर्धकों में इतनी नाराजगी है, कि वो पूरे पुलिस थाने को खत्म करने कर हंगामा किया, मामले को शांत करने के लिए पुलिस को कड़ी मशक्कत करनी पड़ी, संचियू मिस्त्रा पर जान लेवा हमला पहली बार नहीं हुआ, 2016 में जिला परिशत चुने जाने के बाद हमला पहले भी हो चुका था, तब तातकालिक सरकार ने सुरक्षा के लिए ब दिवस्था हटा ली, नतीजा आपके सामने है, पिछले साल 30 दिसंबर को किसी कारकरम से लोट रहे थे तो इनको गोली मारी गई थे, तो समय मेक्स में इलाज होगा था इनका, ठीक हो गए थे, इसके बाद इनको सिकूर्टी प्रोवाइट कराया गया, तब सिकूर्टी थी टीम भाई ने पहले ये कह करके कि सायब राज मुख्याले से ही इसका निरने होता है, इनकी सिकूर्टी वापस ले ली है, फिर भी इन्होंने पुलिस से दिमांड किया था, कि इनको थ्रेट किया जा रहा था, हाँ, लोकल लेबल पे, जो डीस्पी है, लोकल एड्मिस्टि प्रसासन है, उनके नॉलेज में था, कि थ्रेट है इनको, सारा चीच उनके नॉलेज में था, बार-बार इन्होंने जानकारी भी दी थी वहाँ, इसके बावजूद सेकूर्टी वापस नहीं हुआ था हत्या की बिरोध को लेकर बीजेपी, सरकार सत्ता पक्ष पर जमकर हमला कर रही है, वहीं सांसत, तुलाल चंद गोस्वामी ने क्या कहा, सुनिये बातचीत से लगा कि पुलिस परसासन को भी बहुत सारी बातों की जानकारी हो गई है, और मुझे पुरा विस्वास है कि आने वाला कुछ दिन में, जो भी अपरादी हैं, वो भकसे नहीं जाएंगे, वो पकरे जाएंगे, और बिहार में जिस ढंग से, लोग अपराद करन चाहते हैं, नितिश कुमार जी का नियाई के साथ जो है, शासन चलता है, कानून का राज बिहार में है, कोई अपरादी बकसा नहीं जाएगा, और हम लोग इस दिसा में काम करें और हर अस्तर पर बात जाएंगे, अब इस राजनीत को देखने के लिए नहीं होंगे, तो व